हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Vandana foodie kitchen में। आज मैं आपको आंवले का अचार बनाना बताऊंगी, जैसे मैं अपने घर में बनाती हूँ। यह बहुत ही टेस्टी चटपटा लगता है खाने में। आप इसे पूड़ी, पराठे, खिचड़ी, दलिया किसी से भी खाइएगा और ये तुरंत बन भी जाता है और आप इसको तुरंत खा भी सकते हैं। आजकल बाज़ार में आंवले ताज़े आ रहे हैं, ताज़ा बनाइए और ताज़ा खाइए। चलिए फिर मैं आपको बनाना बताती हूँ। हमको लगभग 200 ग्राम आंवले चाहिए। मैंने धो के इनको रख लिया था पहले। अब एक भगोना लेंगे और मैंने भगोने में 2 गिलास पानी डाल दिया है और एक एक करके हम सभी आंवले को पानी में डाल देंगे। अब गैस पे भगोना रखेंगे और 10 से 15 मिनट तक हम इनको बॉईल करेंगे, जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं और बीच से इस तरह से फट नहीं जाते हैं। देखिए ये बॉयल हो गए हैं। अब हम इनको छलनी में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे जब तक हम मसाला बनाएंगे। मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है। अब इसमें मैंने 2 चम्मच methi dana, 2 चम्मच ajbain और 2 चम्मच सौंफ डालेंगे और 2 चम्मच हम jeera डालेंगे और धीमी आंच पे हम मसाले को भूनेंगे और 8-10 काली मिर्ची भी डाल देंगे और मैंने 2 साथ में लौंग भी डाल दी हैं। अब मैं इसमें लाही डालूंगी। मेरे इधर इसको लाही बोलते हैं, आपके इधर जो भी बोलते हो। आप पीली सरसों भी ले सकते हैं और थोड़ा सा मेरा मिक्सर वाला मसाला भी रखा था अचार का, वो भी डाल दिया है। अब हमारा मसाला भुन गया है धीमी आंच पर। अब मैंने एक कटोरे में निकाल लिया है और ठंडा होने देंगे। और अब हम मिक्सर ग्राइंडर में डालेंगे मसाले को पीसने के लिए और दरदरा होने तक हम इसको पीस लेंगे। अब गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में हम 100 ग्राम सरसों का ऑयल डालेंगे और इसमें 3 चम्मच नमक डालेंगे। सरसों को ऑयल को हमको हल्का सा गर्म करना है बस। अब इसमें जो हमने मसाला पीसा था वो डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और हम 1.5 चम्मच haldi पाउडर डालेंगे और 1 चम्मच हम इसमें lal mirchi पाउडर डालेंगे और सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारे आंवले भी थोड़े ठंडे हो गए हैं, तो अब हम इनको अच्छे से फोड़ लेंगे इस तरह से और एक एक कलियां हम इसकी निकाल लेंगे। आप चाहे तो इनको पूरा भी डाल सकते हैं आंवले को और इस तरह से तोड़ भी सकते हैं। सभी को हम इसी तरह से तोड़ के रखना है। मैं आपको अगले वीडियो में आंवले का सादा सा सिंपल सा अचार बनाना बताऊंगी, बिना मसाले वाला, वो भी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। अब जो हमने मसाला बना के रखा था उसमें हम आंवले को मिला देंगे और अच्छे से हम 2-3 मिनट के लिए हम इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे इसको।
देखिए बन के तैयार है अब हमारा आंवले का अचार। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।